हाई फ्रेंड्स, वेल्कम इंट चाइनल फ्रैक गनिषा तो दोस्तो आप शुलिंग पर यदि दोस्तो हर दिन सो मुआर के दिन या दोस्तो शुव रात्री के दिन दोस्तो ये पाज प्रकार के अनाज जडाते हैं तो दोस्तो महालक्षिमी के साथ भगवान शिव और माता पार्वाजी का अचिरवाद भी आपको पुराप्त होगा तो चलिए जानते दोस्तो ये पाच अनाज कौन से है तो दोस्तो ये चैनलेस पेले मेरी चैनल को सब्सक्राइब आउशे करें बेल अकान प्रेस करके आल बटन पर क्लिक शुरूर करें तो चलो शुरुआत करते हैं वीडियो से तो दोस्तो शिव जी को प्रसंद करने के लिए शिव लिंग पर अनेको प्रकार की चीज़े चड़ाई जाती है मान्याता है कि शिव लिंग पर जो भी सरंदा से आरपीत किया जाए उसका फल अवश्य मिलता है जिया दोस्तो हिंदू धर में शिव लिंग की पूजा का बहुत महत्व है पूजा के देवरान, दोस्तो पूजा के दोरान शिव लिंग पर दूद दही शहद, पुश्प धतुरा, बेल पत्र आदि समयत कई चीज़े चड़ाई जाती है इन में से एक है शिवा मुठी, जिसमें पाँच प्रकार के अनाज शिव लिंग पर आरपीट करने का खास विदान है दोस्तो यदि आप ये पाँच अनाज हर सुमार को या हर दिन, या शिव रातरी की दिन या प्रदोशकाल में भी चड़ाते है तो आपको अनेको प्रकार के लाप मिल सकते है चलिए जानते दोस्तो ये लाप कोन से है तो दोस्तो नमबर 5, Shooling पर चावल चड़ाना जिहाँ Shooling पर चावल चड़ां बहुती शूप माना जाता है चावल चड़ाने से धन लाप होता है इससे जुड़ी समस्या भी दूर होती है आर्थिक तंगी हमेशे के लिए मिट जाती है चावल चड़ाने से आर्थिक स्तिती सुधारने लगती है तंगी कर्ज आधी परिशाने दूर होने लगती है ध्यान रही कि चावल के दाने साबोत हो यानि कि टूटे फूटे ना हो तो दोस्तो नमबर दोर शिवलिंग पर हरल की दाल चड़ाना बहुती शो मना जाता है जीवने में सम्रुद्धी और संपन्नाता का वास होता है पिली हरल चड़ाने से बूद्गर भी मजबूत होता है दोस्तो पिली हरल चड़ाने से नौकरी में सपलता मिलती है तो दोस्तो नमबर तीन शिवलिंग पर काले तिल चड़ाना यह बहुती लापकारी मना जाता है काले तिल चड़ाने से पित्रों दोश शान्त होता है काले तिल चड़ाने से पित्रों का आशिरवाद मिलता है और राहू का दुषप्रवाव भी घर से खत्म होने लगता है त बना रहता है इसके अलवा संतान सुख की प्राप्ती होती है शीवलिंग पर गव चड़ाने से विवा की बादा दूर होती है तो दोस्तो अवश्य ध्यान रखे वाईवाई दमपत्ति को शीवलिंग पर गेहु जरूर चड़ाना चाहिए इसे आपको भाइदाई होगा तो दोस्तो नमबर पाच शीवलिंग पर मुंग चड़ाना शीवलिंग पर मुंग चड़ाना शीवलिंग पर मुंग दाल चड़ाने से नकारता कुर्जया नश्ट होती है किसी भी काम में आ रहे बादाय दूर होने लगती है काम सफलता के साथ भूरा होता है इसका लाग आप को मिलता है दोस्तों आप भगवान शिव जी को प्रसंदक करने और उनकी कृपा पाने के लिए शिव लिंग पर शिवा मुठी यानि की पास तरह के अनाज आरपीद कर सकते हैं अगर दोस्तों यह अनाज आरपीद करते हैं तो आपकी हर एक मन के इच्छा तूरंध पूर्ण होगी दोस्तों सो मार के दीन हर दीन या दोस्तों शीव रात्री के दीन या प्रदोशकाल में यह उपाए अवश्य करें इससे आपको फायदाई होगा तो दोस्तों यह चड़ाने से आपकी हरे किछा पूर्ण होगी दोस्तों आप विडियो कैसे लगा अच्छा लगाऊ तो लाइक शेर और कमेंट्स जुरूर कीजिएगा और कमेंट्स में ओम नमशिवाय वाश लिखेगा तरने बाद